एक सुंदर गांव में, जिसमें हारी भरी पहाड़ों ने घिरा हुआ था, एक युवा लड़का था जिसका नाम आरव था। आरव अपनी धीमी प्रकृति और नए चीज़ों को ट्राई करने से हिचकिचाहट का शिकार होने के लिए जाना जाता था। उसने हमेशा से स्टेज पर अभिनेताओं को आदर किया था, लेकिन कभी अपने आप को उनकी जगह पर सोचने की हिम्मत
नहीं की। एक सूरजमुखी सुबह जब आरव गांव के मैदान से गुजर रहा था, यूज एक नोटिस बोर्ड पर चिपका हुआ एक फ्लायर दिखा। उसमें एक स्कूल नतक के ऑडिशन की घोषणा थी। धड़कनों के साथ आरव ने फैसला किया कि वो प्रदर्शन के लिए ऑडिशन देगा। ऑडिशन का दिन आया और आरव खुद को भीड़ भरी स्टेज पर खड़ा पाया।
अन्य उम्मीदवारों के बीच जब वो स्टेज पर कदम रखा, उसकी टांगें जेली की तरह महसूस हुई, लेकिन वो अपनी डर को अपने आप को रोकने नहीं दिया। थरथराती हुई होंठों और कंपते हुए आवाज के साथ उसने अपने डायलॉग्स को दिए। हर शब्द के साथ अपने दिल की धड़कन को महसूस करते हुए उसकी चौंक गई जब अदाकारों को आरव के प्राकृतिक टैलेंट और अभिनय में झलकता हुआ जज्बा देखा गया। उन्होंने उस प्रदर्शन में एक भाग दिया। अगले कुछ हफ्तों में आरव ने अपने आप को निरंतर समर्पण के साथ संगीत के रियाज में डाला। हर दिन के साथ उसका आत्मसम्मान बढ़ता गया और वो एक नए लक्ष्य और संगठन का एक नया एहसास प्राप्त किया। जब प्रदर्शन का दिन नजदीक आया, आरव के उत्साह में घबराहट घुली। गांव के सामने स्टेज पर खड़े हो जाने का ख्याल उसे डर से भरा और आनंद से पूरा था। जैसे ही वो स्टेज पर कदम रखा, स्पॉटलाइट ने उसे अपने गर्म रोशनी में लपेटा, उसकी डर और संदेह को दूर कर दिया। हर डायलॉग के साथ उसने अपने वेंस में कुछ संभाव है और इस तरह नए आत्मविश्वास और लक्ष्य के साथ युक्त होकर आरव ने अपनी यात्रा का अगला अध्याय शुरू किया। तैयार होकर जो भी चुनौतियां उसके सामने आई, साहस और दृढ़ता के साथ उनका सामना करने के लिए।